अरे भाई ये क्या है? ये क्या गुलदाना लगा रखा है आपने? ये क्या है भाई? ये क्या है? हैं? ये सारे आपने ये ये क्या इनमें गुलदाना बाँध रखा आपने? समझ में नहीं आ रहा भाई। जहाँ देखो वहाँ सारे में ही। ये देखो, इधर देखिए, इधर देखो, ये क्या हो गया भाई? ये क्या है? वकार साहब, हमारे YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं बड़ा आश्चर्यचकित हूं यहाँ पर। ये आपने क्या लगा रखे हैं? क्या गुलदाना बाँध बाँध के टांग दिया है क्या पेड़ों पर, जिससे कि मीठे हो मैं आम?
जी नम नमस्कार सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे फार्म में।
जी जी,
आ, मेरे फार्म जो है ये चौसे का बाग है इस टाइम यहाँ पर।
हाँ हाँ
और जैसा कि आप कह रहे हैं गुलदाना, तो आने वाले 20 दिन बाद इसमें आपको गुलदाना ही मिलेगा।
हाँ जी। वकार साहब, मैं बिल्कुल नहीं मान सकता कि 20 दिन के बाद में इसमें गुलदाना मिलेगा। भाई गुलदाना तो आपने अभी इसमें डाल रखा है, तो गुलदाना कैसे मिलेगा? मुझे भी इसका राज बताओ, मेरी समझ में नहीं आ रहा।
जी सूबेदार जी, मैं आपको बताऊंगा कि गुलदाना आपने कहा है वो पीला होता है और इसके अंदर मैंने आम पैक किया है।
जी जी नहीं, गुलदाने की थैली भी तो ऐसी होती है ना।
जी जी, इसी तरह की होती है, इसी कलर की होती है और इसमें मैंने आम पैक किया हुआ है अपना चौसे का।
जी, तो ये आपने क्या किया हुआ है? आम,
जी, आम पैक किया हुआ है।
मतलब तोड़ा हुआ आम,
नहीं, कच्चा आम इसके अंदर पैक हुआ हुआ है।
कच्चा आम, इसमें आपने कच्चे आम ये डंठल के साथ में लगे हुए हैं।
जी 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 जी
अरे वाह भाई, ये कौन सी तकनीक है, इससे क्या फायदे हैं, ये क्या चीज है, इसके बारे में हमारे किसान भाइयों को थोड़ा विस्तार से बताएँ।
जी। देखिए, ये जो है हमारा बैग, ये एक हमें चार रुपए का मिलता है और इसकी क्वालिटी ये है कि एयर टाइट होता है, वाटर प्रूफ होता है।
जी। अच्छा। अच्छा जी।
जी, इसको आज हमने एक्सपोर्ट क्वालिटी के लिए आम को तैयार किया है।
अच्छा।
आने वाले जुलाई के 15 और 20 डेज को हम इसको हार्वेस्टिंग करेंगे।
अच्छा।
और जैसा कि गुलदाना होता है पीले रंग का, उसी तरह से हमारा कच्चा आम बिल्कुल पीला मिलेगा आपको, बिल्कुल हल्दी रंग मिलेगा आपको।
जी। जी, बिल्कुल पीला मिलेगा। अच्छा,
आप समझ नहीं पाएंगे कि ये कच्चा आम है या पक्का आम।
अरे वाह।
इसकी क्वालिटी ऐसी हो जाएगी एयर टाइट होने के बाद, एक्सपोर्ट क्वालिटी हो जाएगी।
जी,
जो हमारा आम ये लोकल मार्केट में बीस रुपए का बिकता है, इसके एक आम की कॉस्ट पचास रुपए की हो जाएगी।
अरे वाह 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 वाह, ये तो बहुत अच्छी बात बताइए। अच्छा, इसके वो किस तरीके से लगाते हैं और इसके क्या क्या फायदे हैं, ये हमारे किसान भाइयों को बताएँ।
जी, मैं आपको बताना चाहूंगा, अभी हमारा रेन सीजन शुरू होने वाला है।
जी।
रेन सीजन होने के साथ साथ डस्टिंग भी होती है, आंधियां भी आती हैं।
जी, हाँ जी।
आम के ऊपर एक लेयर चढ़ जाती है धूल की, उससे हमारे आम का जो कलर है वो खराब हो जाता है, मार्केट डाउन हो जाती है।
जी। जी।
तो इसको हम कवर कर देते हैं। इसके ऊपर एक तो गंदे पानी का जो पत्ता कहीं काला होता है उसकी ये रस्टिंग उतर के नहीं आती है।
जी जी जी, हाँ।
इसके ऊपर बिल्कुल एकदम आपको पीला आम मिलेगा, बहुत खूबसूरत आम। आप देखने के बाद सोचेंगे मैं इसको अभी खा लूं।
जी। वकार साहब, आप जो कह रहे हैं कि ये 20 दिन में जो है गुलदाना ही बन जाएगा, भाई मैं नहीं मानता।
मुझे तो इसको खोल कर दिखाओ, तभी मुझे विश्वास होगा, नहीं तो मैं ना मानू बिल्कुल भी।
जी बिल्कुल, मैं सभी किसान भाइयों की संतुष्टि के लिए और आपके लिए एक बैग खोल के जरूर दिखाऊंगा, क्योंकि इसको पैक हुए हुए एक हफ्ता हो गया है।
जी जी,
मैं इसको अगर जी जी उसमें उसका जो है असर शुरू हो जाता है एयर टाइट होने के बाद।
अच्छा, तो उसने असर कर दिया होगा। जी,
अभी मैं इसको खोलूंगा तो ये मेरे आम का कलर जो बनना शुरू हुआ है वो रुक जाएगा दो दिन के लिए।
मुझे तो खोल कर दिखाओ जब भी मुझे विश्वास होगा। जैसे ये आपने टांग रखे हैं ना, ये भाई इसका ए, एक हफ्ता हो गया, तो एक हफ्ते में तो कुछ इसका असर हुआ होगा, तभी तो मैं विश्वास करूंगा, नहीं तो मैं विश्वास ना करने वाला।
जी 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 बिल्कुल। जी जी मैं दिखाता हूँ आपको, देखिएगा।
जी जी दिखाइए।
जी ये देखिए, ये हमारे इसके यहाँ जो लॉक सिस्टम है, इसमें एक बारीक वायर होता है जो इसको बहुत सख्ती से एयर टाइट कर लेता है।
जी, अच्छा
इस पेपर के अंदर एक वायर है ये यहाँ से, और इसको हम ऐसे रोल करके खोलते हैं और ये देखिए इसके हमने पूरा इसको कवर किया हुआ है।
अच्छा, जी जी जी, अच्छा अच्छा,
और अब आप ये देखिएगा, ये देखिएगा इसके ऊपर खूबसूरती।
अरे वाह, इसके ऊपर तो रुआ भी आना शुरू हो गया है।
जी ये देखिए आप,
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगर ये बाहर के, बाहर वाला कोई आम है तो उसमें इतने चमक नहीं होगी ना, इसमें आनी शुरू हो गई है।
नहीं उसमें नहीं होगी। जी आइए मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए मेरा दूसरा आम है जो मैं नहीं कवर कर पाया हूँ क्योंकि ये ट्विंस हैं, तो ये इतना क्लियर आम नहीं है जितना हमारा वो एक हफ्ते में हो चुका है।
जी हाँ हाँ हाँ, ये देखिए कितना भद्दा आम हो रहा है ये। हाँ हाँ हाँ, और इस पे स्पॉट भी आ रहे हैं।
जी जी ये इसके ऊपर स्पॉट आ जाता है, मगर ये एक साथ हैं दोनों, तो एक बैग में नहीं आ सकते और डबल ये एक बैग में कर नहीं सकते।
जी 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 जी, अच्छा अच्छा
साइज इनका छोटा है।
अच्छा। वकार साहब, इसको आप पैक कैसे करते हैं, किस तरीके से करते हैं, वो भी जरा हमारे किसान भाइयों को बता दें।
जी देखिए मैं आपको दिखाना चाहूंगा बैग अंदर से, ये इसकी ब्लैक लेयर होती है और ये वाटर प्रूफ होती है।
जी, अच्छा अच्छा, तो ये कितनी, मतलब एक बार यूज होता है या बार बार यूज कर सकते हैं इनको?
जी अब जी इसको हम दोबारा यूज कर सकते हैं क्योंकि इसकी दो बार इसको यूज कर सकते हैं और ये हमारा ब्रांड है इसका।
कितनी बार यूज कर लेंगे हम इसको? अच्छा
अगर किसी को चाहिए तो इसमें मोबाइल नंबर, ईमेल और आपको ये, ये अवेलेबल मिल जाएगा मार्केट में इजीली, जो आपके अच्छे कहीं।
अच्छा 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 अच्छा, तो इसको किस तरीके से चढ़ाते हैं जरा वो और बता दीजिए इसी आम को।
जी अब ये देखिए हमने पूरा इसको स्टेट खोला हुआ है और इसको बी केयरफुल आहिस्ता से कि आम टच ना करे हमारे हाथ को।
जी, अच्छा, अरे ये तो बहुत इजी है, बहुत आसान है।
और इसको हम ऐसे ले जाते हैं और यहाँ पर पकड़ते हैं पकड़ते हैं और इसको पूरा यहाँ बिल्कुल ऐसे टाइट करके, जो हमारा अब ये वायर वाला साइड है इसको हम खूब टाइट करके और रैप कर देते हैं इसके ऊपर, और इससे ये यहाँ पर एयर टाइट हो गया है।
जी, अरे वाह, हाँ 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 हाँ, अच्छा, हाँ हाँ, ये ग्रिप बना लेता है, ये आपका हो गया।
जी इसका मैक्सिमम टाइमिंग हमारा तीस दिन होता है।
अच्छा
ये एक बार पैक करने के तीस दिन बाद आपको बिल्कुल गुलदाना पीले रंग का लड्डू जैसा मिलेगा।
जी, अच्छा, मैं तो यही समझ रहा था कि वकार साहब ने गुलदाने के पैकेट टांग दिए हैं भाई यहाँ पर, पता नहीं कौन सी तकनीकी है।
जी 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 जी
तो ये एक बात बताइए मुझे वकार साहब, आपने जो आम ये सारे कर रखे हैं और कोई आपने छोड़ ही नहीं रखा है, तो ये कौन सी तकनीक के द्वारा ये बांधे गए हैं भाई?
जी
किसने बांधे हैं?
इतने हर पेड़ों के ऊपर इतने ऊपर चढ़ चढ़ के ऐसे।
जी, मैं आपको बताना चाहूँगा किसान भाइयों को कि हमारे यहाँ पर ये एक एक्सपर्ट टीम होती है जो इनको कवर करने आती है।
जी। अच्छा। अच्छा।
जी, उनको पर बैग हम पचास पैसा देते हैं।
अच्छा।
एक आम को पैक करने का पचास पैसे कॉस्ट आती है।
अच्छा।
वो अपना लेडर लेके आते हैं और हाइट तक, जैसे ये हमारी हाइट है, हाथ नहीं जाता है, वहाँ देखिएगा वहाँ देखिएगा, ये लेडर लगाकर उसको केयरफुली करते हैं, जिसमें हमारा एक भी आम टहनी से नहीं टूटता है और वो बैग के अंदर एयर टाइट हो जाता है।
हाँ हाँ। जी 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 जी। हाँ। अच्छा। अच्छा। अच्छा वकार साहब, हमारे जो किसान भाई अगर इस तकनीक को अपनाना चाहें, जैसे कि उनको बैग की ज़रूरत पड़ेगी, हैं, इनको बांधने वाला जो है लेबर चाहिए, तो वो कैसे मिलेगा उसके बारे में थोड़ा बताएँ।
जी, लेबर चाहिए इसको। जी जी जी, मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक ये हमारे पास जो बैग है, ये नॉर्मली हर शॉप पर तो मिलता नहीं है।
जी। जी।
जो हमारे बड़े सप्लायर हैं उनसे हम कांटेक्ट में जाएंगे, वो हमको अवेलेबल कराते हैं, इसे इंपोर्ट कराना पड़ता है।
हाँ। अच्छा। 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 अगर किसान भाई आपसे लाइजन रखें तो क्या आप उनको प्रोवाइड करा देंगे?
जी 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 बिल्कुल, हम उनको प्रोवाइड करा सकते हैं।
अच्छा।
बस ये है कि अगर आप हमारे क्षेत्र के हैं तो हम आपको लेबर भी अरेंज करा सकते हैं जो एक्सपर्ट हैं इसको पैक करने वाले।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
जितनी खूबसूरती से ये हुआ है अभी, उससे भी ज़्यादा खूबसूरती से करते हैं।
हाँ। अच्छा, एक बात और मैं जानना चाह रहा हूँ कि अगर हमारे क्षेत्र के हैं तो वो जो है इस तरीके से आप लेबर भी दे देंगे, करा देंगे उनको, लेकिन अगर कोई जैसे बिहार का है, झारखंड का है या गुजरात का है, महाराष्ट्र का है, वो अगर यहाँ पर आता है, यहाँ आने के बाद में अगर वो जानकारी लेता है आपसे, तो क्या उसको यहाँ पर ट्रेनिंग की भी बंदोबस्त कर सकते हैं?
जी जी, लेबर अरेंज करा देंगे। जी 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 बिल्कुल, यहाँ पर हम उसको ट्रेनिंग देते हैं। और मैं एक सम्मानित किसान हूँ, प्रगतिशील किसान हूँ, और आने वाले समय में मुख्यमंत्री जी मुझे सम्मानित करने वाले हैं।
अच्छा। जी जी जी। अच्छा।
मेरे पास लेटर ऑलरेडी आ चुका है मुख्यालय से।
अरे वाह वाह वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो वकार साहब, आपने बड़ी अच्छी जानकारी दी और जानकर बहुत ही खुशी हुई कि आपको उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री आपको सम्मानित करने जा रहे हैं। लेकिन मैं आपको अभी सम्मानित करता हूं ये पटका पहनाकर।
जी जी,
आपकी जो कुशलता और पूर्वक जो आप ये काम कर रहे हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका sir, thank you very much. मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, आप यहाँ पर आए और मुझे सम्मान दिया।
तो जी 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 जी
किसान भाइयों को जागरूक करने के लिए आप बहुत मतलब अपनी एक प्रोसेसिंग में चल रहे हैं और किसान भाई बहुत लाभ उठा रहे हैं इस चीज से।
जी जी। तो अभी अभी आपने वकार साहब से ये जो पैकेट हैं जिनमें आम पैक किए हुए हैं डंठल सहित, जिससे कि कोई रोग ना लगे, कोई ये गंदगी इस पे ना लगे, कोई कीट इसको नुकसान ना पहुंचाए, और ये बिल्कुल पीले गुलदाने की तरह ये एक महीने के अंदर निकल जाएंगे, जो कि एक्सपोर्ट के लिए, हार्वेस्टिंग के लिए बहुत ही बढ़िया और काफी मुनाफे का काम होगा। तो हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे YouTube channel Farming Mitra को एक बार अवश्य सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ घंटी वाले बटन को दबाएं, जिससे कि हमारी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। वीडियो पसंद आने पर ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, कमेंट्स करें और शेयर करें।